हेलो फ्रेंड्स, मेरे इस palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीजें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूँगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूं, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊँगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। यहां पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है एक स्क्वायरिश फॉर्म में नजर आ रही है, कुछ इस तरह की शेप इनकी हथेली की जो यहाँ पर इंडिकेट कर रही है काफी हार्ड वर्किंग टाइप की नेचर को। और अगर इनकी फिंगर्स को देखा जाए तो फिंगर्स काफी थिक हैं और थोड़ा सा गैप भी फिंगर्स के बीच में नजर आ रहा है। थिकनेस जो है फिंगर्स की इंडिकेट करती है काफी अच्छी एनर्जी और स्टैमिना को। और अगर देखा जाए जो यहाँ पर गैप्स नजर आ रहे हैं, इस तरह का गैप फिंगर्स के बीच में काफी ज्यादा है जो इंडिकेट करते हैं काफी ज्यादा इंडिपेंडेंट टाइप की नेचर को। ऐसे व्यक्ति थोड़े जिद्दी स्वभाव के हो सकते हैं, काफी ज्यादा इंडिपेंडेंट होते हैं, किसी के अंडर काम कर पाना इनके लिए काफी मुश्किल होता है। और आप देख सकते हैं सीधी खड़ी रेखाएँ मौजूद हैं काफी ज्यादा जो इंडिकेट करती हैं काफी फ्रेंडली नेचर को, लेकिन साथ ही साथ यहाँ पर काफी सारी आड़ी रेखाएँ भी हैं। कुछ इस तरह की बारीक लाइंस जो आपको आड़ी नजर आ रही होंगी यहाँ पर, यह इंडिकेट करती हैं थोड़े अग्रेसिव स्वभाव को। इनकी वजह से ऐसे व्यक्ति अपने खास मित्रों के साथ और खास रिलेटिव्स के साथ भी कई बार झगड़ा कर बैठते हैं और मनमुटाव कर बैठते हैं। और अगर हम लेंथ की बात करें तो आप देख सकते हैं यहाँ पर इनकी फिंगर्स की लेंथ काफी अच्छी है और जो इनकी गुरु फिंगर है वो सूर्य फिंगर के इक्वल है, थोड़ी ज्यादा लंबाई में ही है, जिस वजह से नॉलेज काफी अच्छी रहेगी इनकी और लीडरशिप क्वालिटीज ऐसे व्यक्ति के भीतर काफी अच्छी होती हैं जिनकी गुरु फिंगर अच्छी लेंथ में हो। और साथ ही साथ थोड़ी सी इगोइस्टिक टाइप की नेचर रहने के चांसेस भी रहते हैं। अब देख सकते हैं शनि फिंगर को, यहाँ पर बिल्कुल स्ट्रेट शनि फिंगर जो यहाँ पर इनकी हार्ड वर्किंग नेचर को इंडिकेट करती हैं, काफी मेहनती यह रहने वाले हैं अपनी लाइफ में। और इनकी जो सूर्य फिंगर है इसकी लेंथ भी यहाँ पर काफी अच्छी है, बहुत ज्यादा शॉर्ट नहीं है और बिल्कुल स्ट्रेट सूर्य फिंगर, जिस वजह से क्रिएटिविटी काफी अच्छी रहती है, आर्टिस्टिक क्वालिटीज रहती हैं व्यक्ति के भीतर। और ऐसा व्यक्ति अपनी इन्हीं क्वालिटीज की वजह से सोशल समाज में काफी अच्छा सोशल सर्कल बना लेता है और काफी अच्छा नेम एंड फेम भी व्यक्ति को मिलता है। आगे देखते हैं यहाँ पर इनकी मरकरी फिंगर को। अब देख सकते हैं मरकरी फिंगर की लंबाई सूर्य फिंगर के फर्स्ट फैलेंज के करीब पहुँचती हुई और काफी स्ट्रेट मरकरी फिंगर एक अच्छे गैप के साथ नजर आ रही है यहाँ पर, जो इंडिकेट करती है इंडिपेंडेंट नेचर को, काफी अच्छे कम्युनिकेशन स्किल्स को। और ऐसे व्यक्ति का बिजनेस एक्यूमेन भी काफी स्ट्रांग रहता है जिनकी मरकरी फिंगर बिल्कुल स्ट्रेट हो और अच्छी लेंथ में हो। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, चेक करते हैं इनके सभी माउंट्स को, तो और उसके बाद हम इनकी रेखाओं को भी चेक करेंगे। तो यहाँ पर अगर मैं एक लाइन ड्रॉ करता हूं तो कुछ इस तरह की लाइन बनकर सामने आ रही है, जिसमें आप देख सकते हैं इनकी लगभग इनके जो शनि माउंट और सूर्य माउंट है काफी अच्छी स्पेस उनको मिल पा रही है। गुरु माउंट थोड़ा सा वीक हो रहा है और मरकरी माउंट थोड़ा सा लो सेट हो रहा है। मरकरी माउंट का लो सेट होना व्यक्ति को थोड़ा शाई नेचर का बनाता है, शर्मीला स्वभाव रह सकता है, लेकिन कम्युनिकेशन स्किल्स यहाँ पर काफी अच्छे रहेंगे इनके। और इनकी जो मैरिज लाइन है वो भी थोड़ी सी झुकी हुई नजर आ रही है कुछ इस तरह से, जिस वजह से जो पार्टनर है थोड़ा सा डोमिनेटिंग नेचर का हो सकता है। और आप देख सकते हैं यहाँ पर खड़ी रेखाएं इनके मरकरी माउंट के ऊपर नजर आ रही हैं, कुछ इस तरह की सीधी खड़ी रेखाएं, जिसकी वजह से व्यक्ति के अंदर सिंपैथेटिक नेचर होती है। ऐसे व्यक्ति दूसरों की हेल्प करते हैं और अपनी खास इसी हीलिंग क्वालिटी की वजह से दूसरों की हेल्प यह अपने कर्मों से और अपने शब्दों से भी कर सकते हैं। और इन्हीं रेखाओं की वजह से कम्युनिकेशन स्किल्स को काफी बूस्ट मिलता है। और यह जो आप देख सकते हैं इनकी मरकरी रेखा, यह भी काफी स्ट्रांग है और इस तरह की रेखा होने की वजह से व्यक्ति के भीतर बिजनेस करने की क्षमता है वो भी काफी अच्छी हो जाती है। चलिए आगे देखते हैं मरकरी माउंट के बाद इनके सूर्य माउंट को। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं सूर्य माउंट बिल्कुल फ्लैट है, उभरा हुआ सूर्य माउंट नहीं है, जिस वजह से बहुत ज्यादा नेम एंड फेम की उम्मीद यहाँ पर नहीं की जा सकती, क्योंकि सूर्य माउंट का भी उभरा हुआ होना जरूरी रहता है। और सूर्य माउंट और सूर्य रेखा अगर कुछ इस तरह से लंबी कोई सूर्य रेखा यहाँ मौजूद हो तो व्यक्ति को छोटी एज से ही रिकॉग्निशन मिलनी स्टार्ट हो जाती है। लेकिन यहाँ पर जो सूर्य रेखा है बहुत ज्यादा लंबी नहीं है, हार्ट लाइन के ऊपर ही यह रेखा नजर आ रही है, जिस वजह से जो रिकॉग्निशन है सोसाइटी में, जो नेम एंड फेम है, वो इन्हें ओल्ड एज चलकर मिल सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, चेक करते हैं इनके शनि माउंट को। सूर्य माउंट की भांति शनि माउंट भी यहाँ पर फ्लैट नजर आ रहा है, बहुत ज्यादा उभरा हुआ शनि माउंट नहीं है, जिस वजह से काफी हार्डवर्क लाइफ में रह सकता है। और अगर शनि रेखा को देखा जाए तो कुछ इस तरह से यह शनि रेखा ऊपर की तरफ बढ़ती हुई और कंप्लीटली चंद्र एरिया से निकलकर शनि माउंट तक पहुंचती हुई शनि रेखा, जो बहुत अच्छा चिन्ह है, जिसकी वजह से काफी अच्छी इनकम रहेगी। मेहनत बेशक रहेगी इनकी लाइफ में, लेकिन उस मेहनत का इनको अच्छा रिवार्ड भी मिलेगा और काफी अच्छी इनकम यह अपनी लाइफ में जनरेट कर पाएंगे। और अगर देखा जाए यहाँ पर मनी ट्रायंगल को, तो यहाँ पर एक छोटे साइज का कुछ इस तरह का मनी ट्रायंगल भी बन रहा है, जो अकोमुलेशन ऑफ वेल्थ के लिए अच्छा रहता है, ऐसे व्यक्ति काफी पैसा भी अपने पास स्टोर कर पाते हैं। चलिए आगे देखते हैं शनि माउंट के बाद इनके गुरु माउंट को। गुरु माउंट यहाँ पर एवरेज नजर आ रहा है, बहुत ज्यादा स्ट्रांग नहीं है, ना ही बहुत ज्यादा उभरा हुआ। लाइन ऑफ सिंपैथी यहाँ पर नजर आ रही है, कुछ इस तरह की रेखा जिसको हम लाइन ऑफ सिंपैथी कहते हैं। ऐसे व्यक्ति सिंपैथेटिक नेचर के होते हैं, रिलीजियस नेचर के होते हैं और साथ ही साथ यहाँ पर भी बुद्धासाई जैसा चिन्ह बनता हुआ जो यहाँ पर इन्हें काफी अच्छी रिलीजियस पर्सनैलिटी के रूप में दर्शा रहा है। ऐसे व्यक्ति धर्म कर्म के कामों में हिस्सा लेते हैं और जब थोड़ी एज हो जाती है तो ऐसे व्यक्ति किसी सोशल वर्किंग ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं या किसी न किसी तरह से धर्म के कार्य में जुड़ सकते हैं। और गुरु माउंट का बहुत ज़्यादा स्ट्रांग ना हो पाना यहाँ पर कई बार एजुकेशन में भी दिक्कतें करता है और कई बार फैमिली की तरफ से मिलने वाले सुखों में भी थोड़ी कमी रहने के चांसेस रहते हैं। ओवरऑल यहाँ पर हमने सभी माउंट्स को चेक किया, काफ़ी अच्छे माउंट्स इनके नजर आए। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इनकी मेजर लाइंस को, वो इनके बारे में क्या-क्या इंडिकेट करती हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं हार्ट लाइन काफी डीप कट है और काफी अच्छा एक कर्व यहाँ पर हार्ट की लाइन में नजर आ रहा है। आप देख सकते हैं यहाँ से एक कर्वी शेप में हार्ट लाइन जो इंडिकेट करती है काफी केयरिंग टाइप की नेचर को। बेशक थोड़ा सा अग्रेसिव स्वभाव भी रहेगा इनका, लेकिन नेचर इनकी केयरिंग टाइप की रहेगी और थोड़ी इमोशनल टाइप की पर्सनैलिटी रहने के चांसेस हैं। लेकिन साथ ही साथ जब भी हार्ट की लाइन की कोई ब्रांच नीचे की तरफ चले निकलकर, यहाँ से आप देख सकते हैं एक ब्रांच इनकी हार्ट की लाइन की कुछ इस तरह से नीचे की तरफ चलती हुई, और यह जो एरिया रहता है जिसको हम मार्स का एरिया कहते हैं, इनर मंगल, और इस एरिया का उभरा हुआ होना यहाँ पर इंडिकेट करता है काफी ज्यादा गुस्से को, और हार्ट की लाइन की ब्रांच का यहाँ तक पहुँचना उस अग्रेशन को बढ़ाता है। तो काफी अग्रेसिव टाइप की नेचर रहने के चांसेस रहेंगे, क्योंकि फिंगर्स के ऊपर भी हमने चेक किया था कुछ आड़ी रेखाएँ मौजूद हैं और हथेली का जो कलर है वो भी थोड़ा रेडिश है, जिस वजह से थोड़ा सा अग्रेसिव स्वभाव रहने के चांसेस रहेंगे। तो इन्हें हनुमान जी की भक्ति करना चाहिए और साथ ही साथ हनुमान मंदिर जाना चाहिए हर मंगलवार को, ताकि जो अग्रेशन है वो इनका कम रहे। ओवरऑल हार्ट की लाइन में यहाँ पर मुझे किसी तरह की कोई प्रॉब्लम नजर नहीं आ रही, काफी डीप कट हार्ट की लाइन है, जिस वजह से हार्ट की हेल्थ ओवरऑल ठीक रहने वाली है। और आप देख सकते हैं इनकी लाइन ऑफ माइंड को एक बिल्कुल स्ट्रेट माइंड की लाइन यहाँ पर बनती हुई।
कुछ इस तरह की माइंड की लाइन जो एक बहुत ही प्रैक्टिकल टाइप की पर्सनैलिटी को दर्शाती है। ऐसे व्यक्ति जिनकी माइंड की लाइन बिल्कुल स्ट्रेट हो काफ़ी शार्प माइंडेड होते हैं और इवन बिजनेस करने के मामले में भी इनकी काबिलियत काफ़ी अच्छी रहती है। तो यह माइंड की लाइन यहाँ पर इनको काफ़ी बेनिफिट देने वाली है। एक तरह से इसे भी धन योग से जोड़ा जाता है, जिनकी माइंड की लाइन स्ट्रेट हो ऐसे व्यक्ति बहुत ज़्यादा इमोशनल नहीं हो पाते, एक प्रैक्टिकल टाइप की लाइफ जीते हैं और लाइफ में अपनी इसी अप्रोच की वजह से काफ़ी धन भी इकट्ठा कर लेते हैं। और माइंड की लाइन में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं इनकी लाइन ऑफ लाइफ को। आप देख सकते हैं लाइफ की लाइन काफ़ी अच्छी डीप कट है और काफ़ी अच्छी लंबाई में लाइफ की लाइन, जिसमें से एक ब्रांच निकलकर चंद्र एरिया की तरफ जाती हुई भी दिखाई दे रही है। आपको ड्रॉ करके दिखाना चाहूंगा। यहां से कुछ इस तरह की इनकी लाइफ की लाइन और एक हल्की ब्रांच यहां से बाहर की तरफ चलती हुई, इस तरह की डीप कट लाइफ की लाइन व्यक्ति की एनर्जेटिक पर्सनालिटी को शो करती है। और इस तरह की ब्रांच जब बाहर की तरफ चंद्र एरिया की तरफ चलती है तो यह इंडिकेट करती है घर से दूर किसी दूसरी स्टेट में जाकर या किसी दूसरे कंट्री में जाकर स्टे करने के चांसेस को। लॉन्ग डिस्टेंस ट्रैवलिंग रहती है ऐसे व्यक्ति की लाइफ में जिनके हाथ में कुछ इस तरह की चिन्ह नजर आए। और इसी तरह के चिन्ह साथ ही अगर यहाँ पर भी बन रहे हों, जो हमारा चंद्र एरिया है, आप देख सकते हैं चंद्र एरिया के ऊपर अगर इस तरह की रेखाएं ऊपर की तरफ चलती हुई रेखाएं भी नजर आए तो यह इस चीज की और भी पुष्टि करती हैं कि ऐसा व्यक्ति लॉन्ग डिस्टेंस ट्रैवलिंग लाइफ में जरूर करेगा और कुछ समय अपने घर से दूर किसी दूसरी जगह पर जरूर स्पेंड करेगा और वह जगह कोई फॉरेन कंट्री भी हो सकती है। और आप देख सकते हैं यहाँ पर अंदर की तरफ लाइफ लाइन के चलने वाली रेखा, इस रेखा को मंगल की रेखा कहा जाता है और जिनके हाथ में यह रेखा मौजूद होती है ऐसे व्यक्ति की एनर्जी काफी अच्छी होती है। ऐसे व्यक्ति अपनी लाइफ में काफी अच्छी प्रॉपर्टी भी बना लेते हैं क्योंकि क्योंकि इसी लाइन को जो मार्स लाइन है इसको भूमि से भी जोड़ा जाता है। और आप देख सकते हैं यहाँ पर शुक्र एरिया के ऊपर काफी सारी वरी लाइंस मौजूद हैं, कुछ बाकी की खड़ी रेखाएं भी यहाँ पर, जो यहाँ पर मैरिड लाइफ में कुछ डिस्टर्बेंसेस को शो करता है, कुछ प्रॉब्लम्स को शो करता है। शुक्र एरिया यहाँ पर इस तरह की फॉर्मेशन की वजह से थोड़ा सा कमजोर होता हुआ नजर आ रहा है। कुछ स्ट्रेस लाइंस यहाँ पर दिखाई दे रही हैं। ऐसी स्ट्रेस लाइन जब भी लाइफ लाइन को काटती हैं या लाइफ लाइन को डिस्टर्ब करती हैं तो व्यक्ति को हेल्थ इश्यूज रहने के चांसेस या किसी न किसी तरह का स्ट्रेस लाइफ में रहने के चांसेस रहते हैं, जो यहाँ पर मुझे इनकी लाइफ लाइन के अकॉर्डिंग मिडिल एज तक आता हुआ नजर आ रहा है। चंद्र एरिया यहाँ पर काफी अच्छा है और अगर देखा जाए तो चंद्र एरिया के ऊपर कोई नेगेटिव चिन्ह नहीं है, लेकिन कुछ ऐसी रेखाएं जो ट्रैवलिंग को इंडिकेट करती हैं, जिनकी वजह से कोई थोड़ी बहुत एंजाइटी, क्योंकि यहाँ पर शुक्र एरिया के ऊपर काफी सारी वरी लाइंस है जो थोड़ी सी इन्हें तनाव जैसी स्थितियाँ लाइफ में दे सकती हैं। अदरवाइज मून एरिया काफी अच्छा है, जिस वजह से सिचुएशंस को कंट्रोल करने की कैपेबिलिटी इनके अंदर काफी अच्छी रहेगी। तो यह कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में, और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊं, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।